नगश्कार स्वागत है आप सभी का TCS पाइसाला के YouTube चैनल पे मैं आपके साथ पॉलेटी का सेसन डिस्कस कर रहा हूं जिसमें आने वाली परिछाओं के लिए जो समझधान से बनने वाले प्रस्वे हैं उनकी एक सिरीज हम लोग लेकर के आये हैं और उनका पांट सभी छे लेक्चर और रेडी प्ले लिस्ट में दिया गे रहे हैं आज हम लोग जिस लेक्चर को डिस्कस करने हैं वो लेक्चर नवर सेवन हैं तो आये स्टार्ट करते हैं अभी तक हम लोगों ने जो चर्चा की हुई थी 6 लेक्शर तर हम लोगों ने डिस्कस किया था संवधान बनने की एतिहासी प्रस्ट भूमी जिसमें हम लोगों ने 1800 सब्तावं की क्रांती के पहले जो एक्ट आये थे उनकी चर्चा की थी और उसके बाद 1858 से जो एक्ट आये थे उनकी डिस्कसन्स हम लोगों ने किया थे अगर आपने हमारे पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो ताकि आपको पॉलिटी इतना कटी कियो क्रम से समझ मैं इसके लिए प्ले लिस्ट में जाईए और शे वीडियोस जो पहले के दिये गए हैं आप उन्हें देख सकते हैं तो आज कर जो टॉपिक है जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है कॉंस्की टिविर्ट एसेबली सम्मिधान सभाव तो सम्मिधान निर्मार की बात जब बनती है तो सम्मिधान निर्मार की बात में सम्मिधान बनाने के लिए 1946 में एक कैबिने विशन भागत आता है क्याविरे प्रिशन की सिफारिस पर एक सम्मिधान समा का गढ़न किया जाता है लेकिन हम लोग इस चीज़ को तीन महत्रपूर पॉइंट्स में पढ़ेंगे एक तो देखेंगे कि बैंक्राउड क्या रहा है क्या कब से सम्मिधान की मांग की गई ऐसा तो था नहीं किसी एक क्या है होई तो बैंक्राउड के वारे में डिस्क्स करेगे फिर हम डिस्क्स करेगे जब सम्मिधान सम्मा बनी तो वह किस करें से इस्टारिः से काम कर रही थी उसकी काले अडिले состо с करेंगे कि कौन कों से important points है जो exam में आप से discuss किये जाते हैं तो आईए start करते हैं पहला point और हम लोग discuss करेंगे background of constitution देखिए होता क्या है कि सब्विधान सभा की 1934 में 1934 में पहली बार मां की जाती है और वो मां किसके तरह की जाती है M and draw के लगा तो सब्विधान सभा की जो मां की जाती है वो Congress दोरा की जाती है एक वरसी पश्चार 1935 में 1934 में M and draw की जब से पहले मां की और उसके बाद 1935 में Congress के दोरा सब्विधान सभा बनाने की मां की जाती है उसके बाद आप जाते हैं कि धीरे धीरे जब हमारे यहां प्रथम विश्युद होता है 1914 से 17 उसके बाद 1949 से 1945 दुदी विश्युद होता है और दुदी विश्युद जब होता है तो दुदी विश्युद पर ब्रिटेन जो है भारत का समर्थन चाहता है और ब्रिटेन भारत का समर्थन लेने के लिए क्यो दुदी विश्विद कोई बड़ी आप्रत्याशित मान नहीं थी, प्रथम विश्विद में जो वर्साई की संधी हुई थी, वह इतनी अपमान जनक रही जर्मनी वालों के लिए, तो ये पहले से ही तैखा कि वर्साई की इस अपमान जनक जो संधी हुई है, इसका बददा आज नहीं तो कल जम्हें जर्मनी समर्थ होगा, और तब भालेगा, और वहां निशित तोर पर एक लीडर की तलास में था, जो उनकी इस भावना का बददा ले सके, जो उनके साथ दुर्वार हुआ था, वर्साई की बड़ी की डिस्रिस्पेक्टेड जो ट्रीटी होई थ उसका बदा लेना ही था, और यह समको पता था, चाहे आज हो, चाहे दाज साल बाद हो, लेकिन दुदिय विश्यूदि तो होना है, तो दुदिय विश्यूदि की लगब बहु जो थे, वो लगब समझ में आने लगे थे, और विजित ये चाहता है, कि जब भी बहुता है कि भारत का संविधान भारतीयों अध्वा भारतीयों पर बनी होई, एक संविधान सफाल बना होना चाहिए इसकी बितुरी सी एतियासी प्रस्वों में ये है कि 1935 का जो भारा सासन अधरिया भारत आता है उसको उरता स्विगार नहीं किया जाता है कुछ कम्यों की वज़े से उसी को लेकर के 1931 में नेरुजी प्रस्टाओ पारित करते हैं कि भारत का सम्विधार जब भी बनेगा तो भारतीयों लादारा होना चाहिए या तो भारतीयों लादारा चुनी गई एक सम्विधार समविधारा बना होना चाहिए उस 1931 के प्रस्पावों को तुर्ण तो सुविकार नहीं किया लिया लेकिन 1949 में दुती विश्वुदि ये धजब शोय जाता है तो दुती विश्वुदि के छेपने पर ही जो ब्रिटेन के सर्कार भारत में ती उसने गोश्डा कर दी कि भारत के लोग जो है इस विरोध में और इस विरोध में जब श्टीफा दे दिया और ब्रिटेन को ये लगा कि भारत दुती विश्वुदि में जात नहीं देगा तो भारत को बनाने के लिए एक कुछ प्लैन किये गए कुछ चीजें भेजी गई भारत कुछ योजनायों होने किया उन्ही योजनायों में से एक योजना थी जिसे आप बोलते हैं अगस्त प्रस्ताव अगस्त प्रस्ताव 1940 में आया इस समय के भारत के गवर्णर जेनर जो है वायसराय वो लॉड लिंथिगो है लेट लिफिधगो और 1940 में लॉड लिफिगो के शाशनकाल में 1938 में जो नहिरुजी ने प्रस्ताव दिया था कि भारत का समिधान भारतियों दराबार होना चाहिए उसे बिदेन में संसद वाला स्विक्रित कर लिया जाता है और 1940 में यह जो स्विक्रिती होती है इसे अगस्त प्रस्ताव के रूम में स्विक्रित किया जाता है तो आपसे प्रस्ट बन सकता है कि अगस्ट प्रस्टाव कब आता है तो 1940 में अगस्ट प्रस्टाव किस ओफर को सुख्रित किया जाता है तो 1938 वाले प्रस्टाव को ही सुख्रित किया जाता है यह अगस्ट ओफर जो है प्रस्टाव है यह सम्मिधान बनाने की एक लारच हो दे रहे हैं कि हम आपका समयधान बना लेंगे आप जैसा कहने हैं कि भारतीयों लावाला होना चाहिए हम इसको बनाएगे तो समयधान के विर्मान में हम धीरे-दीरे आगे बढ़ता है लेकिन अगस्त प्रस्ताव को सुईगरित नहीं किया जाता अर्ष्मिकाल कर दिया ज भारत में 1942 में क्रिफ्समिशन आता है क्रिफ्समिशन का अभी उद्धिश वही है भारतीयों को बनाना ताकि वह दुद्री विश्युद में ब्रेटेल के साथ सही होकर लेकिन कॉंग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने मिलकर के क्रिफ्समिशन को रजेक्ट कर दिये और क् क्रिफ्समिशन का नाम है कैविशन ठीक है यहां से बहुत ध्यान दीचेगा नोट्स जरूर बनाते चलिए अगर आपको पॉलेटी एक सीरी से हम लोग पढ़ा ही रहे है पूरी पॉलेटी कंप्लीट होगी तो आप इसे नोट्स में पेपर लेके बैटा करिए और इसे नो एक सब्रेट्डार मुर्शक की अधेशता में एक से मिशन कर्फ्स मिशन भारत आता है क्रिफ्समिशन में दो और सज़श को थे एक अपी आनेक्ज़ेंडर और एक स्टेफम पhouse यह वही कृतर है जो कृष्समिशन का अधेशत है तो तीन सदश्यों की एक समीथी आती है, तीन समीथी का, तीन सदश्यों का एक आयोग आता है, जिसका नामने कैबिने मिशन, उनीस्तो चियाजिस में ये भारत आता है, अब जब उनीस्तो चियाजिस में कैबिने मिशन भारत आता है, तो कैबिने मिशन का एक ही उदेश्य हो दो जबों से चुने जाते हैं एक तो ब्रिटिस प्रांतों से ठीक है और एक देशी रियासतों से तो यहां पर देखिए जब सम्मिधान सभा बंदी है तो सम्मिधान सभा में जो सदश्यों का चुनाव होता है वो दो जबों से होता है एक तो कहां से होता है पहले कुल सीटे इस 389 सीटों को दो जडे से चुना जाता है एक तो ब्रेटिस परांतों से मतलब जहां पे ब्रेटें का डिलेक्ट असान था और जो देशी रियासते थी जैसे थी तो 500 पैंसट देशी रियासते लेकिन उनमें से 53 सी रियासतों को सम्ची मिदार संभावर शामिल किया जाता है तो 326 सीटे कहां से आती है बृटिस क्राटों से आती है और 93 सीटों कहां से आती है देसी रियासतों से आती है अब एक बात और जहां रखने वाली है इ Skills is that 299 सीटे आती है वो निर्वाचित होती है ठीक है उन्हें चुना जाता है और जबकि जो देसी रियासते देसी रियासतों से जो सीट आती है उन्हें मनोनीत किया जाता है ठीक है तो अभी इसके कुछ और अफेक्ट है जो हम आपसे चलचा काई गए लेकिन इतनी बात ध्यान रखनी है कुल सीटे कितनी थी 399 थी कुल बिटिस प्रांटों से कितनी आई थी 296 इसमें भी एक डिवीजन है देखो जैसे 296 में से 292 सीटे प्रांटों से डैरेक्ट आई थी और जबकि चार सीटे जो थी वो चीफ कमिशनरी से आई थी चीफ कमिशनरी क्या होता है आज की भाशा में समझे जैसे आपके पास 28 तो वो जैसे आज केदर सासित प्रदेश होते हैं वैसे ही चार चीफ कमिशनरी हुआ करती थी अंग्रेजों के सासंकाल में तो दो सो बानबे प्रांटों से और चार चीफ कमिशनरी से सदर्श आय थे कुल 296 आय और तीरा नबे देशी रियासतों से पनूनित किये गये थे इसके कुछ जरूरी फैक्त हैं जो आपको याद रखने चाहिए कि सब्धान सभा जो बनी उसमें कुल सदर्श इतने थे 300 नमासी कहां कहां से आय थे मैंने आपको बता दिया कुछ इससे जरूरी बाते हैं जो आपको जान रखनी है यहां पर जो 296 सीटों का निर्वाचन ह हुआ है एक प्रस में पूस्ता जाता है कि इसे निर्वाचन का अधार क्या था तो इन 296 सीटों को जो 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 होता है यह जन्रसंद्या के अधार पर होता है प्रतेक 10 लाख पर एक सीटे चुनी जाती है तो अगुमन अगर हम लोग गैस करें तो 296 सीटे चुनी गई थी इ आप से दूसरा प्रस में कुछता है कि किस पर्दती से चुनाव पा था तो वहीं पर्दती से चुनाव होगा है जो आज में जिस पर्दती से राश्ट्रपती का चुनाव होता है राश्ट्रपती का चुनाव सिंगन ट्रांस्परेबल सिस्टम या एकल संक्रमड़ी सब्सक्राइब निर्वाचन किया गया था यह जो 296 सीटे निर्वाचन होगी थी इन्हें तीन प्रवक्र समदायां में बाटा गया था पहला जंडल जहां पे आप इसे कॉंगरेस समझ सकते हैं जंडल को 213 सीटे दी गए थी जिसमें से कॉंगरेस ने 208 सीटों पर जीत प्र चार सीटे दी गए जी और कुल कितनी सीट जीत पाए एक सीटे जीत पाते हैं तो इस तरह से देखेंगे कि जब कभी भी कुल निर्वाचन होता है तो इसको आप जोड़ेंगे तो 296 सीटे आ रहा होगा जबकि इसमें देखो 203 दीगे लेकिन जीत तो पाए निसार के सारे तो बागी कोई और जीता होगा तो ऐसे करके 15 लोग अन सदर्शत है जो इस सभा में चुले गए तो अब इसको आप एड़ करेंगे तो 296 आप होगा इस तरीके से 15 अन जिसे आप निर्दली क्या सकते हैं कि वो तीनों दल से नहीं थे ना तो जनल कोंगरिस के थे ना तो इस तरीके से अब देखें कि तीन सभुख समगलाया पे 256 सीटों को अबाटा गया किस अधार पर चुना गया था जलसंख्या अधार पर कौन सी पदती अपनाए गई एकल संक्रमणी पदती अपनाए गई एक बहुत इंपॉर्ट इंप्रेंट मैंने लिख रखा है कि जब जो पहली मैंटिक बैटक होती है समग्दान सभा की तो कुल सदश्य कितने रहते हैं 389 लेकिन पहली मैं जो अबस्टिर सदश्य होते हैं वो 211 ही होते हैं ऐसा क्यों होता है ऐसा इस लिए होता है कि जो मुस्लिम लीग रहती है वो पहली मैंटक का वहस्तार कर देती है और पहली में वो नहीं आती है, इसका तरण है, आप याद करिए 1940, 1940 में मतलब 22 दिसंबर 1940 को जिन्ना ने एक दिन मनाया था, उस दिन को day of declaration कहा जाता है, 22 दिसंबर को, और मार्च 1940 में, 22 दिसंबर 1949 में day of declaration मनाया जाता है, जबकि मार्च 1940 में जिन्ना ने एक मांग कर ली पाकिस्तान के, अलग नेशन की मांग 1940 में हो गई थी, अब अलग देश की मांग हो गई थी, तो वो पहली बैटर में इसलिए सामिल नहीं हुए, ताकि उन्हें अलग देश सब्सक्राइब का भाड़ होगीぐ, पहली बैठर को हो गई तो किस तरह से वो काफ कर रही है, कांसटिमेंट आसम्म्र नहीं सब्सक्राइब को समपिधान सबाख जो थी कौ तक चली है, तो 9 दिसम्बर से लेगर के 26 निमबर में rifles 49 हम लोग अन्ति मुरूप से समपिधान बना करके प्याल करते है, तो 26 निमबर 1997 तक समप जूने सबाख चलेगी. ठीक है 9 दिसंबर से लेकर के अग एक दिन सर्गार चलेगी एक दिन समिधार निर्मार होगा तो 9 दिसंबर को अगर समिधार निर्मार की प्रत्रिया चलेगी तो 10 को सर्गार चलेगी फिर दोसरी बेखर होगी 11 दिसंबर 1996 को हमारा जो संविधान सभा ने काम किया है वो कितने वर्स तक दो वर्स ग्यारा माह और अठारा दिन तक काम किया है इसलिए हम लोग कहते हैं कि संविधान निमार करने में दो वर्स ग्यारा माह और अठारा दिन का समय लगा जो हमारी अंतिम मेले को होती है वो 24 जनवरी 1950 को होती है क्योंकि हम संभिधान को finally लागू तो 26 जनवरी 1950 को करते है न भले ही बंद करते हैं 26 नमबर 1949 को लेकिन लागू तो करते है 26 जनवरी 1950 को तो जब 26 जनवरी 1950 को लागू करेंगे एक दिन पहले सर्दार चली होगी और उसकी एक दिन पहले अंतिम बैटक होगी तो प्रसाम मेंट इसंबर 1904 अंतिम बैटक 24 जनवरी 1950 को ही थी और 26 जनवरी 1950 से लेकर कि जब तक हमारे हाँ पहली बार चुनाओं नहीं होता तम तक हमारे हाँ कैसे सर्दार कि इसके बारे में अलग वीडियो डिस्कूस करेंगे कौन किस मंतराले को समाण रहा था तो इस तरह से आपने देखा कि संविधान सभाग किस तरह से कारे रख थी ठीक है अब संविधान सभाग के बारे में इसकी कारे प्रणाली से जुड़े होगी कुछ important facts है जो आपको जानने चाहिए देखिए दिया गया है महात्रमुर्टत्थ है यह important points क्या महात्रमुर्टत्थ कि जो समिलाज सवा बढ़ी उसकी पहली बैटक होई तो पहली बैटक में जो हमारे सबसे बुदुर्द वेक्टी थे उनका नाम है Dr. Satchila Nand Sinha तो जो सबसे अधिक आयू के वेक्टी थे उस वेक्टी को हम लोगों ने आस्थाय अध्यक्ष घोसित कर दिया तो 9 December 1946 को Satchila Nand Sinha को आस्थाय अध्यक्ष घोसित किया गया पहली बैटक में आपसे यह भी प्रस्ता बुचा जाता है कि यह किस देश का परंपरा है तो यह जो है वो फ्राव सदेश की परंपरा है यह पहली बैठक का अध्यक्ष आस्थाय अध्यक्ष वही होता है जो सबसे आयू में बड़ा होता है फिर 11 December 243 को तो दिये बैठक होगी और हम डॉप्टर राजेति प्रशाद को क्या चुल लेंगे अध्यक्ष चुल लेंगे और वो ही कैसा पर्मानेंट मतलब की अस्थाय अध्यक्ष और उसी दिन हमें उपाध्यक्ष भी चुल लेंगे 11 December को उस उपाध्यक्ष का नाम क्या है सम्विधान सभा के H.C. मुखर जी हमारे जो सम्विधानी सरादार रहे हैं वो B.N. राउसाब रहे हैं तो इस तरीके से हमारा जो सम्विधान बना इसके बारे में कुछ और भी फैक्ट है जैसे कि सम्विधान बनाने में दो बज़ से 11 माह 18 दिल लगे जो मिने बताया कुल 64,00,00 रुपय का खर्च लगा कुल 11,70 में यह सम्विधान मतर के तयार हुआ 11,70 में और साथी साथ कुल 3 वाचनों में तो 3 वाचन मतलब 3 बार उसे पढ़ा गया है रिवाइस किया लिए तो 3 वाचनों 11,70, 64,00 के खर्चों 2 वर से 11 मां 18 दिन का समय लगा करके और 10 देशों के सम्विधान से भारती सम्विधान में अच्छी अच्छी बातों को सामिल करके हमारा देश का सम्विधान 26 नमबर 1949 को बढ़कर दयार होता है इसी लिए 26 नमबर 1949 को सम्विधान दिवस भी मनाया चाथा है तो मुझे लगता है जितनी चीजें इंपोर्टेंट थी आपने देखी एक इंपोर्टेंट बात मैंने लिख रखी है ये देख रहे हैंगा 13 दिसंबल 1946 जो दुती बैठक को हुई है मतलब तीसरी बैठक अच्छी 9 को पहली 11 को नूजरी और 13 को तीसरी 13 दिसंबल 1946 को पड़ी जमाहना देहरु ने एक बड़ा सा भाषण दिया सम्मिधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया और उसी उद्देश्य प्रस्ताव के अधार पर आगे चलके हम लोग उसके संचित रूप को प्रस्तावना के रोप में स्विकार करते हैं प्रस्त उचा गया है कि प्रस्तावना किस बैठब का नतीज़ा है तो त्रती ये बैठब का नतीज़ा है जो 13 दिसंबल 1946 को सम्मिधान सभा में हुई थी और नेरू जी ने वहाँ पर अश्रण दिया था एक और इंपोरिंट बाद जो कि आज की आखरी बात है यहाँ पर लिखा गए है कि गांधी और जिन्ना मात्मानाधी और मुहमत अली जिन्ना को छोड़ करके लगनों कि सारे के सारे जो बुखे नेता थे लेडर्स थे उस सम्मिधान सभा के सदश्य थे इसका मंदब जिन्ना भी सदश्य नहीं थे सम्मिधान सभा के और माधी भी सम्मिधान सभा के सदश्य नहीं रही तो मुझे लगता है आपको सारी बाते क्लियर होई होगी और इस तरीके से आपकी लगातार पढ़ाई भी जानी होगी आप इसे पढ़ रहे होंगे, नोट्स बना रहे होंगे, ठीक है, हम आपसे अगले फियो मिलते हैं, वीडियो नवर्स एट में, ठीक है, अगर आपको यह हमरा इनिसेटिव अच्छा लगता है, यह फैक्ट जो ही हम डिसकस करने हैं, आपके लिए बेनिफिशल है, तो आप ज जिनके लिए हम लोग यह प्रयास रते हैं, और हर बच्चा इससे दावार मित हो सके, ठीक है बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक्यू, दादेवार